Hello friends और most welcome in my YouTube channel aviationjagat. तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एयरक्राफ्ट के stalling के बारे में कि एयरक्राफ्ट में stalling की सिचुएशन कब आती है, कब एयरक्राफ्ट stall हो जाता है और stall का क्या मतलब है और किस कंडीशन पर कितने एंगल के बीच में stallingangle नहीं होता और कब जो है किस एंगल के बाद stalling की आने की कंडीशन बनती है एयरक्राफ्ट के। तो वीडियो के शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, सपोर्ट करिएगा। तो stalling का बेसिकली मतलब ये होता है कि जब फ्लो तेज़ी के साथ एयरक्राफ्ट से सेपरेट होने लगे, मतलब जब लिफ्ट जो होती है, जब हमारी लिफ्ट जनरेट होती है एयरक्राफ्ट में, वो तेज़ी के साथ डिक्रीज होने लगे। हाँ, stalling का मतलब ये बिल्कुल मत समझिएगा कि ये लिफ्ट उस टाइम जीरो हो जाती है। लिफ्ट जो है जीरो नहीं होती, लिफ्ट जो है तेज़ी के साथ कम होने लगती है। लाइक हमें पता है कि लिफ्ट का फार्मूला होता है half rho V square S C L, जहाँ रो डेंसिटी होती है, we velocity हो गई, S surface area and C L होता है कोफिशिएंट ऑफ लिफ्ट। तो जिस प्रकार से हम अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लिफ्ट जो है कुछ इन चार पांच फैक्टर पर डिपेंड करता है। तो जिस जब जैसे जैसे हम सी एल जो कि है एंगल ऑफ अटैक भी आप इसको बोल सकते हैं, लिफ्ट के कोफिशिएंट को, जैसे जैसे हम एंगल ऑफ अटैक बढ़ाते जाएंगे तो एक निश्चित एंगल के बाद इसको नियरली 15 टू 20 डिग्री माना जाता है। तो 15 से 20 डिग्री तक उसके बाद भी अगर हम अपना एंगल ऑफ अटैक बढ़ाते रहेंगे तो ऐसी कंडीशन में जो है stalling की कंडीशन बन सकती है और लिफ्ट जो है तेज़ी के साथ कम होना शुरू हो जाता है कुछ इस प्रकार की कंडीशन में। वहीं पर अगर वेलोसिटी बहुत ज़्यादा कम है, लाइक अब हमें लिफ्ट प्रोड्यूस करना है, तो अगर मान लीजिए कोई भी हमारी लेवल फ्लाइट है और एयरक्राफ्ट हमारा उस टाइम उड़ रहा है और हमारी वेलोसिटी अभी जो है बहुत ज़्यादा कम है, तो अभी हमें उस लेवल फ्लाइट को मैनेज करने के लिए जो है क्या करना होगा, अपने सी एल मतलब कि लिफ्ट के कोफिशिएंट एंगल ऑफ अटैक को तो अब ऐसी कंडीशन में बढ़ाना पड़ जाएगा। तो आप एक ये भी जान लीजिए कि ऐसा नहीं कि ज़्यादा स्पीड होने पर ही जो है ये सिचुएशन आती है stalling की, कम स्पीड होने पर भी जो है हमें लेवल फ्लाइट में जो हमें सी एल को, लिफ्ट के कोफिशिएंट को बढ़ाना पड़ता है, एंगल ऑफ अटैक को बढ़ाना पड़ता है, तो ऐसे कंडीशन में भी कम स्पीड पर भी stalling की सिचुएशन आ जाती है एयरक्राफ्ट में और जो है प्लेन तेज़ी के साथ डाउन जो है नीचे की तरफ गिरने लगता है इस कंडीशन में। और stalling में जो है ड्रैग, अ, वेट जो होता है, वेट का कोफिशिएंट कहीं ज़्यादा हो जाता है लिफ्ट के कोफिशिएंट से, इसी कारण जो है प्लेन बिल्कुल अनबैलेंस होकर के गिरने लगता है। लाइक अभी हमने आपको बताया कि जो stalling स्टार्ट होती है कि स्टैंडर्ड stalling 15 से 20 डिग्री के बीच में मानी जाती है, अ, कि इतना एंगल ऑफ अटैक आपकी है तो और जो है stalling की कंडीशन आना शुरू हो जाएगी। और वहीं पर एक बहुत ही अच्छी जो लिफ्ट बाय ड्रैग का जो रेशियो होता है, मतलब किस एंगल पर एयरक्राफ्ट जो है एक बढ़िया तरीके से अच्छे तरीके से फ्लाई कर सकता है, तो वो होता है 6 डिग्री पर। एक स्टैंडर्ड एंगल है, ऐसा नहीं सभी भी सभी एयरक्राफ्ट के लिए अलग अलग होता है, लेकिन एक स्टैंडर्ड जो होता है 6 डिग्री पर एक अच्छे लिफ्ट बाय ड्रैग का रेशियो मिलता है। अब I hope दोस्तों आपको आप समझ में आ गया होगा कि stalling क्या है, किस प्रकार से जो है लिफ्ट कम होने लगता है। और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, सपोर्ट करिएगा। Thank you friends for watching video.